में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Candiderma Plus Cream एक कॉम्बिनेशन दवा है जिसका इस्तेमाल विभिन्न प्रकार के त्वचा का संक्रमण का इलाज करने के लिए किया जाता है। यह लालिमा, सूजन और खुजली जैसे सूजन के लक्षणों को कम करता है। यह इन्फेक्शन पैदा करने वाले सूक्ष्मजीवों के खिलाफ एंटीमाइक्रोबियल एक्शन भी करता है। Candiderma Plus Cream केवल बाहरी अंगों के लिए है और इसे डॉक्टर द्वारा दी गई सलाह के अनुसार इस्तेमाल किया जाना चाहिए। दवा की पतली परत को साफ और सूखे हाथों से त्वचा के केवल प्रभावित क्षेत्रों पर लगाया जाना चाहिए। अगर यह आपकी आंख, नाक, मुंह या योनि में चला जाता है तो पानी से धो लें। लक्षणों में सुधार आने में कुछ सप्ताह तक का समय लग सकता है, तो अपनी दवा को नियमित रूप से लेते रहें। दवा के बेहतर असर को सुनिश्चित करने के लिए इलाज का कोर्स पूरा किया जाना चाहिए। अगर आपकी स्थिति में सुधार नहीं होता है या अधिक खराब हो जाती है तो आपको अपने डॉक्टर से बात करनी चाहिए। इस दवा के सबसे सामान्य साइड इफ़ेक्ट में एप्लीकेशन साइट पर खुजली, सूखापन, लालिमा और जलन शामिल हैं। ये आमतौर पर आत्मसीमित होते हैं। गंभीर साइड इफ़ेक्ट बहुत ही कम मामलों में होते हैं। अगर आपको कोई एलर्जी प्रतिक्रिया, चिकते, खुजली, सूजन, सांस की कमी आदि का अनुभव होता है, आपको डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। इस दवा को लेने से पहले अगर आप इसी बीमारी या किसी अन्य बीमारी के लिए अन्य दवाएं ले रहे हैं या आपने हाल ही में ली हैं, तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में ज़रूर बताएं। गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इस दवा को सही सलाह और सावधानी के साथ लेना चाहिए। अगर आपको दवा से ज्ञात एलर्जी है तो आपको इस दवा का इस्तेमाल करने से बचना चाहिए। आपको अपनी बीमारी के लिए एक वैकल्पिक दवा लिखने के बारे में डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए वेबसाइट के लिंक पर जाकर आप इस दवा के बारे में और ज़्यादा जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए हो तो कृपया इस वीडियो को लाइक करें। अगर आपका कोई सवाल या सुझाव है इस दवा के विषय में तो आप कमेंट में बता सकते हैं। अगर आपको ऐसे ही और दवाइयों की जानकारी के वीडियोस देखना पसंद है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।